नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि मुद्रा लोन न मिलने के क्या-क्या कारण होते हैं। अक्सर हमारे भाइयों और बहनों को यह समस्या रहती है कि वो बैंक मुद्रा लोन लेने जाते हैं तो बैंक उनका मुद्रा लोन पास नहीं करता। तो पहली वजह पहली वजह होती है कि जब हम बैंक लोन लेने जाते हैं तो हम ये तय ही नहीं कर पाते कि हमें काम क्या करना है। मुद्रा लोन जब हमें मिलेगा, जो पैसे मिलेंगे उससे हमें काम क्या करना है। मुद्रा लोन आपको किसी भी तरह के काम के लिए मिल सकता है। आप अपना कोई भी व्यापार, कोई भी दुकान, कोई भी वर्कशॉप शुरू कर सकते हैं, लेकिन आपको बैंक में जाने से पहले ये पता होना चाहिए कि आप मुद्रा लोन लेकर क्या काम करना चाहते हैं। दूसरी वजह, कहां काम करना है ये तय नहीं होता। काम तो आपने सोच लिया, अब आपको ये पता होना बहुत जरूरी है कि आप वो काम कहां करेंगे, कौन सी जगह पर करेंगे, आपने वो जगह फाइनल कर ली है कि नहीं कर ली, अगर किराए पे लेनी है तो किराया फाइनल हुआ है कि नहीं हुआ, उसका किरायानामा बनाया है कि नहीं, और अगर वो आपकी अपनी जगह है तो वो जगह कहां पर है और आप कैसे उसमें वो इंतजाम करेंगे कि वो आपका काम आप कर सकें। तीसरी वजह तीसरी वजह है कि जो भी काम आप करना चाहते हैं, ये खासकर उनके लिए है जो कि नया काम शुरू करना चाहते हैं मुद्रा लोन लेकर। तो जो काम आप करना चाहते हैं मुद्रा लोन लेकर, उसमें आप कितना कमा पाएंगे। देखिए, जब आप बैंक से लोन लेना चाहते हैं तो बैंक ये जरूर सुनिश्चित करना चाहता है कि आप बैंक की किश्त या ब्याज समय पर दे पाएंगे या नहीं। तो जो भी काम आप करना चाहते हैं उसके बारे में कम से कम इतना जरूर पता कर लें कि उसमें आपको महीने की कितनी आमदनी होगी और उस आमदनी से आप बैंक की किश्त या बैंक का ब्याज समय पर चुका पाएंगे या नहीं। तो ये पता होना बहुत जरूरी है। चौथी वजह चौथी वजह है कि जो पहचान पत्र और जो एड्रेस प्रूफ यानी कि जो पते का प्रमाण आपके पास में है, वो अक्सर होता क्या है कि या तो वो होता नहीं है या फिर वो गलत होता है। गलत से मेरा मतलब है कि आपका नाम उसमें गलत लिखा हुआ होता है या जो पता उस पर लिखा होता है वो वो नहीं होता जहां पे कि आप रहते हैं। तो ये होना बहुत जरूरी है कि आपका पहचान पत्र और आपके पते का प्रमाण आपके पास हो, पहली चीज। और दूसरी चीज, वो गलत नहीं होने चाहिए, यानी कि उस पे जो भी नाम पता लिखा है वो सही होना चाहिए। आखिरी और सबसे खास वजह, सबसे जो खास वजह है कि मुद्रा लोन हमारा पास नहीं होता, वो क्या है कि हमने कहीं और से लोन लिया, किसी बैंक से लोन लिया और उसको समय पर वापस नहीं किया, या हो सकता है वापस ही ना किया हो। अब ये तो सब जानते ही हैं कि जब हम बैंक से लोन लेने जाते हैं तो बैंक हमारा सिबिल चेक करता है, क्रिफ चेक करता है, और यदि सिबिल या क्रिफ हमारा खराब निकलता है, यानी कि हमने पहले से कहीं से कोई लोन लिया और उसको समय पर नहीं चुकाया या चुकाया ही नहीं, तो उससे क्या होगा, हमारा सिबिल खराब हो जाएगा, हमारा क्रिफ खराब हो जाएगा और जाहिर सी बात है कि कोई भी बैंक आपको लोन नहीं देगा। तो दोस्तों, ये थे पांच मुख्य कारण, पांच खास वजह जिसकी वजह से हमारा मुद्रा लोन अक्सर पास नहीं होता। अगर आप इन पांच वजहों का ध्यान रखेंगे तो इसमें कोई शक नहीं कि आपका मुद्रा लोन पास होगा ही होगा। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसको शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट जरूर कीजिए। वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, बहुत समय लगता है। आप उसको पसंद करेंगे, कमेंट करेंगे तो हम वापस आते रहेंगे, आपके लिए ऐसे ही वीडियो बनाते रहेंगे। धन्यवाद।